भारत को देवी देवताओं, साधु संतों का देश माना जाता है। यहाँ असंख्य धार्मिक स्थल हैं, मंदिरें हैं, लेकिन आज हम उस मंदिर की बात करने जा रहे हैं जहाँ रात को पत्थर की मूर्तियाँ आपस में बात करती हैं। जी हाँ, आप इसे अंधविश्वास कहें या दैवीय चमत्कार, लेकिन ये सच है कि निःशब्द निशा रात्रि में यहाँ की मूर्तियाँ जो पत्थर की बनी हैं आपस में बात करती हैं और इसे वैज्ञानिकों ने भी सच माना है। वैज्ञानिक भी इसे नकार नहीं सके हैं। उन्होंने इस चमत्कार के सामने अपने हाथ खड़े कर दिए। जी हाँ, नमस्कार, मैं हूं राकेश कुमार, आप देख रहे हैं Final Post. आज हम बात करने जा रहे हैं वैसे मंदिर की जहां पत्थर की मूर्तियां आपस में बात करती हैं। जी, ये मंदिर है राजराजेश्वरी tripur sundari mandir, जो bihar के rohtas जिले में है। बताते हैं कि ये मंदिर लगभग 400 वर्ष पुराना है और इस मंदिर की स्थापना प्रसिद्ध तांत्रिक भवानी मिश्र ने की थी। इस मंदिर में जो माता राजराजेश्वरी त्रिपुर सुंदरी का की मूर्ति है, उसकी प्राण प्रतिष्ठा उन्होंने पूरी तरह से तांत्रिक विधि से की थी। इस मंदिर को तंत्र विद्या का भी केंद्र माना जाता है और तांत्रिकों का इस पर अटूट विश्वास है। रात को जब निस्तब्ध निशा जिसे कहते हैं, जहाँ चारों तरफ शांति हो जाए, उस समय मंदिर से आवाज़ें आती है, जो बताया जाता है कि जो मूर्तियां हैं वो आपस में बात करती हैं। मंदिर के आसपास से गुजरने वालों ने स्पष्ट इसकी आवाज़ सुनी भी है। इस मंदिर में दस महाविद्याओं का की प्रतिमा लगी हुई है, जिसमें काली, त्रिपुर भैरवी, धूमावती, तारा, छिन्नमस्ता, षोडशी, मातंगड़ी, कमला, उग्रतारा और भुवनेश्वरी का की प्रतिमा लगी हुई है। इसके अतिरिक्त भी बंगलामुखी माता, दत्तात्रेय भैरव, बटुक भैरव, अन्नपूर्णा भैरव, काल भैरव, मातंगी भैरव की भी प्रतिमाएं मंदिर मंदिर में स्थापित हैं। ऐसे तो भारत में जितने भी शक्तिपीठ हैं उन्हें सिद्ध और जागृत माना जाता है और राज राजेश्वरी त्रिपुर सुंदरी मंदिर को भी जागृत स्थान से सिद्ध स्थान के रूप में जाना जाता है। अब जब रात में मूर्तियों के, और वो भी पत्थर के मूर्तियों के आपस में बात करने की बात सामने आई थी, तो उसके बाद वैज्ञानिक वहाँ गए थे इसकी जांच परख करने, लेकिन मीडिया रिपोर्ट के अनुसार उन्हें वहाँ कुछ भी नहीं मिला और अंत में उन्हें ये मानना पड़ा कि कुछ न कुछ तो मंदिर में ऐसा होता है जिससे विचित्र कुछ घटनाएं होती होंगी जिसके चलते ये आवाज़ आती है। लेकिन ये आवाज़ मंदिर से आती है यह स्पष्ट हो गया और वैज्ञानिक भी केवल इतना ही कह सके कि निश्चित रूप से कुछ न कुछ घटनाएं तो होती हैं, कुछ न कुछ विचित्र होता है जिसके चलते ये आवाज़ें आती हैं। तांत्रिकों का या साधना करने वालों का मान, मानना है कि जो भी साधक हैं जो यहाँ पे आके पूजा अर्चना करते हैं उनकी हर मनोकामना पूरी होती है। इसमें जो प्रधान मूर्ति है, प्रधान प्रतिमा है, वो राजराजेश्वरी त्रिपुरी सुंदरी माता का है, जिनकी पूजा वहाँ की जाती है। बहरहाल इतना तो तय है कि बहरहाल इतना तो तय है कि जहाँ वैज्ञानिक भी इसके पीछे जो रात में आवाज़ें आती हैं, मूर्तियों के बात करने की बात होती है, उसको वैज्ञानिक भी नकार नहीं सके। तो निश्चित रूप से जहाँ वैज्ञानिक भी मंदिर से आने वाली उस आवाज़ को नकार नहीं सके, उनका भी कहना है कि कुछ न कुछ तो विचित्र होता है। ऐसे में हम बस इतना ही कह सकते हैं कि यह कोई दैवीय चमत्कार ही है। तो बस हम इतना ही कह सकते हैं कि माता राजराजेश्वरी त्रिपुर सुंदरी की आशीर्वाद आप सबों पर बनी रहे। देखते रहिए Final Post. बहुत बहुत धन्यवाद।